नमस्कार, Sports9 में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं शिवेंद्र, मेरे साथ हैं मेरे सहयोगी दीपेश, और साथ ही साथ इस वक्त पूरे क्रिकेट फैंस जो हैं दुनिया भर में, उनके जहन में एक प्रश्न है। वही प्रश्न आज हम यहां पर पूछ रहे हैं कि Champions Trophy पर PCB यानी pakistan cricket board का इरादा क्या है। मतलब हर रोज यू टर्न, हर रोज एक नया दांव पेच, और अब जो नया घटनाक्रम है उसमें pakistan cricket board ने आईसीसी तक को कटघरे में खड़ा कर दिया है। क्या है पूरा मामला, किस तरफ जाता दिखाई दे रहा है यह मामला, और क्या pakistan cricket board इस बात से वाकिफ है कि Champions Trophy ना कराने के नुकसान क्या होंगे, कितना आर्थिक नुकसान होगा और इसके अलावा और क्या-क्या कुछ होगा, ये सब कुछ डिस्कस करेंगे। कोशिश करेंगे एक तस्वीर बनाने की जिससे बात समझ में आए। लेकिन सबसे पहले आपको बताते हैं कि Champions Trophy को लेकर pakistan cricket board ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की लाहौर में, जो गद्दाफी स्टेडियम है पाकिस्तान में, वहां पर यह प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। वहीं PCB का ऑफिस भी है, वहीं चेयरमैन बैठते भी हैं, फर्स्ट फ्लोर पे उनका ऑफिस है जहां तक मुझे याद है लाहौर के गद्दाफी स्टेडियम में। वहां पर उन्होंने पत्रकारों से बातचीत की और उसमें कहा कि मुल्क का गर्व सबसे पहले है, pride of Pakistan comes first, यानी सबसे पहले पाकिस्तान है, उसके बाद सब कुछ है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि BCCI को जो भी दिक्कत है, यानी भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड को भारतीय टीम को पाकिस्तान भेजने में जो भी दिक्कत है वो हमें बताएं, उसका क्या समाधान निकल सकता है, क्या सोल्यूशन निकल सकता है, ये हम देने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ आईसीसी पर भी PCB ने यानी pakistan cricket board के जो चेयरमैन हैं मोहसिन नकवी, जो पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर भी हैं, उन्होंने सवाल खड़े किए हैं। अब सबसे पहले सिलसिले, हालांकि इस विषय पर बहुत बातचीत हो चुकी है, लेकिन सिलसिलेवार तरीके से एक बार समझने की कोशिश करते हैं। भाई दीपेश, चेयरमैन साहब कह रहे हैं कि BCCI को क्या दिक्कत है हमें बता दे और हम उसका समाधान करेंगे। दिक्कत BCCI को नहीं है, दिक्कत भारत को है, दिक्कत भारत के आ, भारत सरकार को है, दिक्कत भारत में रहने वाले हर एक व्यक्ति को है, क्योंकि वो जो मामला है वो मामला कोई क्रिकेट से जुड़ा हुआ मामला नहीं है, वो मामला सीधे सीधे आतंकवाद से जुड़ा हुआ है। जिस तरह से पाकिस्तान की जमीन से भारत में आतंकवाद को फैलाने के लिए शह दी जाती है, मदद की जाती है, हमारी तो लड़ाई इसी बात की है, क्रिकेट तो बहुत बाद में आता है, हमारी लड़ाई तो यही है कि भाई आप ये बंद कर दीजिए अपने यहाँ से, हम आपके यहाँ आके खेलेंगे जैसे पहले आकर खेला करते थे। तो फिर ये सवाल क्यों कि BCCI को दिक्कत क्या है?
वही सर मैं पूछने वाला था आपसे भी कि मतलब इस सवाल का मतलब क्या है। ये तो आ, पूरी दुनिया में अगर आठ बिलियन लोग हैं तो सबको ये चीज़ जो क्रिकेट समझते होंगे या जानते होंगे उन्हें मालूम ही होगा कि क्यों पाकिस्तान और इंडिया के बीच क्रिकेट नहीं खेला जाता।
हम्म
तो ये ओपनली ये सवाल पूछने के बाद पता नहीं अपने आप को आ, क्या दिखाने की कोशिश कर रहा है PCB ये बताने की कि भाई ऐसी क्या प्रॉब्लम है जिसे हम सॉल्व ना कर पाएँ। BCCI को एक्चुअली हमें बताना चाहिए कि है क्या, क्या टेक्निकली फॉल्ट है। कुछ नहीं, पूरी दुनिया एक चीज़ जानती है कि क्रिकेट तो बहुत अलग मुद्दा है। सबसे बड़ी बात तो यही है कि आप जो लगातार सर ने बताया अभी कि आतंकवाद जिसकी वजह से हमारे देश में फैल रहा है, सबसे बड़ी जड़ आपका देश है, वो ऐसे देश में हम अपने स्टार प्लेयर्स को खेलने के लिए कैसे भेज दें, आ, वो भी ऐसी कंट्री जहां बहुत ज़्यादा नफरत का माहौल 24 घंटे रहता है, आपको कुछ नहीं पता कि अगले ही क्षण वहाँ क्या हो जाए। ऐसे केस में हम रिस्क ले कैसे लें? मतलब इस पर बहुत बार बातचीत हो चुकी है। PCB अपनी तरफ से चाहे कुछ भी कहता रहे, हमारे स्टैंड बड़े साल पहले से ही क्लियर था। ऐसा कुछ नहीं है कि ये कोई नई बात है या दो महीने पहले ये चीज़ शुरू हुई है हम पहले राजी थे भेजने के लिए। हम तो बहुत समय से पहले से ही क्लियर थे कि हम पाकिस्तान नहीं जाएंगे, ना खेलेंगे पाकिस्तान में। जिस वक्त Champions Trophy की जो मेज़बानी थी आज से कुछ साल पहले जब पाकिस्तान को मिली थी, उसी वक्त एक स्टैंड क्लियर हो गया था। कहीं ना कहीं बातें लगातार उड़ने लगी थी कि भले ही आपके वहां हो रहा है लेकिन Hybrid Model के लिए कम से कम तैयार रहिए, क्योंकि इंडिया नहीं आएगा आपके वहां खेलने के लिए। ये बात अलग है कि जब दो या तीन वर्ल्ड कप पिछले जो इंडिया में ऑर्गेनाइज हुए, हमने उस कदर आपको सेफ्टी दी है, आपके प्लेयर्स को इस तरीके से यहाँ पे सेफ फील कराया है। बहुत ओपनली आपके प्लेयर्स यहाँ आके घूमे भी हैं, मार्केट में लोगों से मिले भी हैं। ये चीज़ जो फुटेजेस देखने को मिली थी, बहुत तारीफ भी की थी जब हैदराबाद आए थे तो उसकी बिरयानी की भी, यहाँ के लोग बड़े अच्छे हैं भाई, हॉस्पिटैलिटी बड़ी इंडिया की अच्छी है। लेकिन हम अनफॉर्चुनेटली आपके लिए सेम चीज़ें फील नहीं करते और ये अच्छी बात भी है। मतलब एक ऐसी कंट्री जिसकी वजह से हमारा पूरा देश ही सेफ ना हो, उसमें अपने पंद्रह खिलाड़ी भाई किस मतलब कौन सी ऐसी वजह होगी कि पंद्रह खिलाड़ियों को वहां खेलने के लिए भेज दें? वो खेलेंगे कि उनके चौबीस घंटे तो दिमाग में यही चलता रहेगा। चलिए एक बार के मान भी लेते हैं कि सिक्योरिटी आप दे देते हैं, चौबीस घंटे आर्म आर्म फोर्सेस से हमारे खिलाड़ी घिरे रहेंगे, आना जाना लगा रहेगा लगातार, उनके बीच में ही मतलब ना निकल पाएंगे ना कुछ। जिस होटल में रह रहे होंगे उसमें भी लगातार दिमाग में यही चल रहा होगा कि भाई कुछ घटना ऐसी ना हो जाए जिससे हमारे खिलाड़ियों को दिक्कत हो जाए, तो खेल कब पाएंगे? ये एक आईसीसी का टूर्नामेंट है, कोई सीरीज तो है नहीं कि चलिए मैच के वक्त चीज़ें दिमाग से निकल गई, चीज़ें कभी भी दिमाग में चलती रहती हैं। और जो पुराने जितने भी इंसिडेंट हैं उन्हें देखते हुए सर PCB चाहे कुछ भी कहता रहे, अब ये इस सवाल का जवाब तो खैर आप ही अच्छे से दे सकते हैं कि भाई BCCI अपनी दिक्कत बताए तो हम उसका समाधान निकालेंगे। दिक्कत तो पूरी दुनिया जानती है, BCCI अब सरे से आके क्या इसमें, और ये BCCI की बड़ी सही बात आपने कही कि ये BCCI की दिक्कत है ही नहीं, ये तो पूरे देश के एक एक नागरिक की दिक्कत है। और इन्होंने जो कहा कि भाई मुल्क सबसे पहले हमारे लिए, तो हमारे लिए भी जो हमारे खिलाड़ी हैं उनकी सुरक्षा, हमारा देश और सब कुछ, मतलब यहाँ के जो लोग हैं, हमारा भी मुल्क हमारे लिए सबसे पहले, तो हम कैसे ऐसी सिचुएशन में रिस्क ले लें अपने जो टॉप खिलाड़ी हैं उनको आपके देश भेजने के लिए।
बिल्कुल आपने बहुत अच्छी बात कही कि जैसे आपने कहा कि प्राइड ऑफ पाकिस्तान, वैसे लिए हमारे लिए भी प्राइड ऑफ हिंदुस्तान सबसे पहले है और इसलिए क्रिकेटर्स की सुरक्षा एक बड़ा मुद्दा है। और साथ ही साथ कई बार दीपेश हम अपने जेस्चर्स से ना मैसेज देते हैं, यहां पर हम पाकिस्तान ना जाकर एक मैसेज दे रहे हैं दुनिया को, सुरक्षा की बात, स्टार प्लेयर्स की बात तो बात की है, हम सबसे पहले पाकिस्तान को यह कड़ा संदेश देना चाहते हैं कि अगर आपके मुल्क में आपकी जमीन से भारत में आतंकवाद को शह मिलती रही, बढ़ावा मिलता रहा, नहीं खेलेंगे आपके यहां आकर क्रिकेट, जो करना हो आप कर लीजिए, उसके बाद आपको जहां सर पटकना हो पटक लीजिए।
हम्म। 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 हम्म।
ये सीधा क्लियर कट मैसेज बहुत ही कड़े शब्दों में भारत सरकार की तरफ से समय समय पर दिया गया है। इसलिए PCB के चेयरमैन को, PCB को ये आ, मतलब कोई इसके लिए इंक्वायरी कमीशन नहीं गठित करना है कि BCCI को दिक्कत क्या है। बच्चे बच्चे को पता है कि दिक्कत क्या है। पाकिस्तान से सिर्फ भारत को नहीं बल्कि पाकिस्तान से पूरी दुनिया के अलग अलग देशों को जो दिक्कत है वो दिक्कत आतंकवाद है। आप आतंकवाद पर जाकर पहले अपने यहाँ सब कुछ ठीक कर लीजिए, उसके बाद आपको स्वयं समझ में आ जाएगा कि मामला क्या है। चलिए अब इस बार एक चीज और हुई है, मैंने कहीं अभी लिखा भी कि सारे दांव पे जब आपका कुछ एक बड़ा बड़ी चीज आपसे लुटती हुई दिख रही होती है ना, जाती हुई दिख रही होती है, तो सारे दांव पेच होते हैं। अब साहब PCB चेयरमैन ने उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आईसीसी के इंटेंट पर भी सवाल खड़े किए हैं। उनका बयान बताते हैं, फिर दीपेश के साथ समझने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई इंटेंट पर सवाल किया जाना चाहिए। वो कह रहे हैं, Pakistan cricket board के चेयरमैन जो है वो कह रहे हैं कि मुझे लगता है कि आईसीसी को अपनी विश्वसनीयता के बारे में भी सोचना चाहिए, वो विश्व क्रिकेट को संचालित करने वाली संस्था है, ऐसा मोहसिन नकवी का कहना है जो Pakistan cricket board के चेयरमैन है। अब मैं दीपेश बहुत सीधी सी बात एक आपसे जानना चाहता हूं या हम लोग एक डिस्कशन करना चाहते हैं। बात वो कह रहे हैं कि विश्वसनीयता के बारे में सोचना चाहिए, वो वर्ल्ड क्रिकेट को संचालित करने वाली संस्था है। हाँ बिल्कुल है, और अगर कहीं कोई बायस होता तो वो आपको टूर्नामेंट की मेजबानी देता ही क्यों? अगर आज की तारीख में आईसीसी को कोई ऐसा करना होता कि नहीं हमको Pakistan cricket board को अलग थलग कर देना है, उनको किनारे कर देना है, उनको अलग रखना है, हम आपको नहीं देते मेजबानी, आप क्या ही कर लेते?
हम्म। हम्म।
कौन सा आपका स्टेक बहुत हाई है आईसीसी में कि आप कोई बहुत बड़ा काम कर लेते? दुनिया जानती है कि BCCI से 80 परसेंट रेवेन्यू जो है वो जाता है आईसीसी को।
आईसीसी को। हम्म।
BCCI अगर चाह ले, रमीज राजा ने कहा हुआ है कि बीसीसी चा, BCCI चाह ले तो पाकिस्तान का क्रिकेट बर्बाद हो जाएगा।
हम्म।
अब दोनों की विश्वसनीयता या दोनों की जो BCCI और आईसीसी पर सवाल है, भाई BCCI चाहे आज आईसीसी से कहे कि आप ये करते क्यों, आप मत दो इनको कोई टूर्नामेंट, आप एक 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 सीधा सीधा कह दो कि अगले दस साल तक पाकिस्तान को किसी भी आईसीसी टूर्नामेंट की मेजबानी नहीं दी जाएगी, बात खत्म हो जाएगी।
हम्म।
लेकिन ऐसा नहीं है, मेजबानी इसीलिए दी जाती है कि आपके यहां कम से कम बाकी देश तो आए, आपके यहां कम से कम क्रिकेट का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो तो बेहतर हो, जो अभी तेरह सौ करोड़ रुपए खर्च करके Pakistan cricket board ने कराया भी है।
हम्म।
इसके अलावा आप अपने यहाँ के जो बयान वीर है ना, जो आपके पुराने क्रिकेटर्स हैं, कोई तलवार लेके निकल जाता है, कोई कुछ, कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है, जरा शांत रहे। कई बार रहता कहते हैं जैसे कि एक चुप सौ सुख। अगर इतने बयान वीर ना होते पाकिस्तान में तो शायद स्थितियां अभी तक थोड़ी ठीक हो चुकी होती। क्या आईसीसी का जो बात मैंने कही उससे आप सहमत हैं कि अगर मुझे आपको अलग थलग ही करना है, मैं आज कहता हूं दस साल तक नहीं दे रहा हूं कोई टूर्नामेंट, जो करना हो जाइए कर लीजिए।
बिल्कुल सही है आपने, मतलब इतना पॉइंट के साथ सर ये चीज़ बताई कि 80% स्टेक हमारा है। और ये तो खाली स्टेक की बात रही कि हम इतना तो भाई रेवेन्यू जनरेट कर ही रहे हैं। इसके अलावा अगर बात होगी सर व्यूअरशिप की, अगर एक टूर्नामेंट विराट कोहली और रोहित शर्मा ना खेलें तो, तो वो ऐसे डाउन होगा, सीधा जमीन पे आ जाएगी किसी भी आईसीसी टूर्नामेंट की जो व्यूअरशिप है।
हम्म।
कौन बाबर आजम को देखना चाहता है भाई टीवी पे? अभी उनके वहां जब ये टीमें गई, इंग्लैंड की टीम गई थी या उससे पहले बांग्लादेश की टीम गई थी, सर टिकटें फ्री कर दी, उसके बावजूद स्टेडियम नहीं भरा।
हम्म हम्म हम्म
यहां आप विराट कोहली किसी नॉर्मल मैच में खेल रहे हैं और आप कह दीजिए कि टिकट इसकी फ्री है, सर इतनी सीटें, हाँ बिल्कुल, मैं कह रहा हूँ रोड एकदम जाम हो जाएंगे पब्लिक से आ, खाली एक झलक देखने के लिए उस खिलाड़ी की।
कर्फ्यू लग जाएगा।
फिर ये तो एक मतलब बात बताई हमने इंडिया की कि प्लेयर्स का आ, इतना इंपॉर्टेंस है वर्ल्ड क्रिकेट में, और खाली हमारी बात नहीं है। अभी हम जो बीजीटी के लिए ऑस्ट्रेलिया में गए हैं, अखबारों की हेडलाइनें बदल गई हैं सर, न्यूज़पेपर्स में या फिर आप टीवी चैनल्स पर देखेंगे सिर्फ एक खिलाड़ी छाया हुआ है विराट कोहली।
हम्म। बिल्कुल।
इतनी इंडिया की वैल्यू है वर्ल्ड क्रिकेट में। ये सिर्फ हमने ऐसा नहीं है कि ये अब आप कुछ भी कर सकते हैं पैसे के दम पे, आप किसी को ठीक है थोड़ा सा मैनिपुलेट करके चीजें अपने हक में ले सकते हैं, लेकिन किसी के गेम को तो आप नहीं खरीद सकते ना भाई। ऐसा तो नहीं है कि विराट कोहली की कवर ड्राइव हमने इतने पैसे दे के खरीदी आईसीसी, तो ये तो एक पॉइंट हो गया।
हम्म हम्म हम्म। खरीद ली।
मतलब इंडिया के बिना तो खैर वर्ल्ड क्रिकेट कुछ है ही नहीं, ये बात बहुत अच्छी तरीके से पूरी दुनिया जानती भी है। और जिस तरीके से पिछले कुछ समय में हमने क्रिकेट खेला भी है, क्रिकेट को ग्रो करने में स्पेशली हमने जिस तरीके से मदद करी है, बहुत यूएसए की पिचेस को लेके इतने सारे बवाल हुए थे वर्ल्ड कप के टाइम पे, एक ऐसी विकेट दे दी, इंडिया ने उन्हीं विकेटों पे खेला, उन्हीं विकेट्स पे अच्छा प्रदर्शन भी किया। अगर किसी मैच में हम लो स्कोरिंग मैच में आउट भी हुए जल्दी, तो हमने दूसरी टीम को और जल्दी आउट किया। क्रिकेट को प्रमोट करने का काम हमने किया है। और अभी आईसीसी को टॉन्ट या ताना देने वाली बात या फिर आपको ऐसे दिखाना है कि थोड़ी सी बायस है, तो सर जब एक कोई भी गवर्निंग बॉडी अगर उसका हल्का फुल्का सा भी फायदा किसी कंट्री की वजह से होता है और हल्के उससे थोड़ी बहुत बाइसनेस होती भी है, तो उसमें कोई कमी वाली बात तो नहीं होनी चाहिए भाई। आप बताइए अगर इंडिया नाराज होकर बैठ जाए आईसीसी से आज की डेट में, या फिर किसी टूर्नामेंट में हम ऐसा मन बना लें कि अगर आपको पाकिस्तान को मेजबानी देनी है तो हम नहीं आ रहे खेलने के लिए, आईसीसी सर मैं क्या बताऊं, नुकसान तो किस लेवल का जाएगा, क्योंकि इंडिया में जब टीवी नहीं चलेंगे, इंडिया में जब पब्लिक नहीं देखेगी, या फिर इंडिया के जो दर्शक हैं जो दुनिया भर में पहुंच जाते हैं, इतना आ, मतलब क्रिकेट को असलियत में अगर दुनिया में कोई चला रहा है तो वो एशियन कंट्रीज में तो इंडिया ही चला रहा है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
आप कितना भी, बिल्कुल साफ पॉइंट है, प्लेयर्स इतने हमारे एडवांस है, प्लेयर्स हमारे इतने अच्छे हैं कि उनकी वजह से पूरी दुनिया क्रिकेट की बात करती है।
हम्म।
जिन देशों में क्रिकेट प्रमोट भी नहीं हुआ, अब आप एक बात बताइए, दो हज़ार अट्ठाईस तक कोई चांस भी नहीं है कि विराट कोहली खेलें या ना खेलें, लेकिन अभी भी जो एल ओलंपिक्स हैं जो अगले होने जिनमें क्रिकेट होना है, उसमें प्रमोशन क्रिकेट का हो रहा है विराट कोहली के दम पे।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये हमारी कुछ वैल्यूज हैं जिस वजह से हमने बनाई हुई है पूरी दुनिया में।
हम्म बिल्कुल।
और अगर आप कहते हैं, अगर आपको ऐसा लगता है कि थोड़ा बहुत आईसीसी बाइस्ड है, तो वो वैल्यू हमने कमाई है कि कोई गवर्निंग बॉडी हम पे इतना आ, कहीं ना कहीं रिलाई करती है कि उसको हमारे हक में फैसला देना होता है। और यहाँ तो हक में फैसला मांगने वाली बात ही नहीं है। आपसे हमारी कोई तू तू मैं वाली दुश्मनी तो है नहीं कि आईसीसी हमारी साइड ले रहा है। यहाँ तो सीधा सीधा मुद्दा सिक्योरिटी का है, इसमें आईसीसी क्यों रिस्क लेगा भाई? एक बात बताइए, दो देशों के बीच में जब दुश्मनी है, अब आप कह दो कि अमेरिका को जो अपने सारे मैचेस हैं वो नॉर्थ कोरिया में जाके खेलने, <laughs> कौन सर राजी हो जाएगा? कोई भी कमेटी जाके कह देगी कि नहीं भाई, जब इनके बीच में इतना आ, मतलब कहीं ना कहीं परमाणु बम गिरने की नौबत आई पड़ी है तो वहाँ खिलाड़ियों को भेजने का तो कोई मतलब। और पुरानी सर चीज़ें बहुत सारी ऐसी हो भी चुकी हैं ना, चाहे आप ओलंपिक्स में कितने ओलंपिक गेम्स ऐसे हैं जिनमें अटैक हुआ है, इसराइली प्लेयर्स मरे थे, अब उसमें यही रिस्क लिए गए थे ना कि ध्यान उतना दिया नहीं गया, लाइटली लिया गया कि नहीं सिक्योरिटी है, ठीक है, हो जाएगा सारा काम।
हम्म हम्म।
फिर बाद में जो प्लेयर्स की आ, कहीं ना कहीं डेथ हुई बड़ी अनफॉर्चुनेट सी, तो वो चीज़ें क्रिकेट में ना खड़ी हो तो ज़्यादा अच्छी बात है। मतलब इन चीज़ों के बारे में बात करना भी थोड़ा ख़राब लगता है क्योंकि इंडिया की वजह से ही क्रिकेट प्रमोट हो रहा है। तो सीधी सी बात है, मेज़बानी रखिए। सर ने बड़े क्लियर पॉइंट्स में बता दिया कि अगर आपसे सच में दिक्कत ही होती तो आपको मेज़बानी देते ही क्यों। दिमाग में तो ये थिंकिंग पहले भी हो सकती थी कि भाई इंडिया ने बवाल करना ही करना है आपको मेज़बानी देने पे, तो हम इससे अच्छा तो आपको मेज़बानी दे नहीं, बल्कि आपको मेज़बानी मिली है। दस या आठ टीमों का ये Champions Trophy होती है, उसमें से सात तो आपके वहाँ खेल ही रही है, एक नहीं खेल रही तो उसके लिए थोड़ी बहुत अरेंजमेंट्स हो भी जाएंगी, तो उसमें क्या दिक्कत वाली बात है। कम से कम जो आ रही है, ऑस्ट्रेलिया का छोटी बड़ी कंट्री है सर, इंग्लैंड की टीम इतनी बड़ी है, न्यूजीलैंड की टीम इतनी बड़ी है, आप उनको कम से कम अच्छी तरीके से मैनेज कीजिए। क्योंकि मुझे तो अभी भी याद है कुछ टाइम पहले जब न्यूजीलैंड की टीम गई थी पाकिस्तान, एक फोन कॉल ने पूरी सीरीज मैच से चंद मिनटों पहले खत्म कर दी।
बिल्कुल।
तो ये पहले आप इन चीजों को तो संभालिए। आपके देश में इतना इतना बवाल है कि एक फोन कॉल केन विलियमसन की पूरी टीम वहां से भाग जाती है। तो ये चीजें पहले उन्हें ठीक करनी होंगी। इंडिया पे तो आप बाद में आइए, पहले जो दूसरी टीमें वहां पे आ रही हैं उनकी सेफ्टी के बारे में सोचिए। हमारी क्रिकेट कैसे होगी, किस तरीके से हमारा सॉल्यूशन होगा, वो आईसीसी बैठा है सर मैनेज करने के लिए। और इसलिए ही शायद वो अल्टीमेटली उसको बोला जाता है कि पूरी दुनिया में अगर किसी की चलती है क्रिकेट के मामले तो उसीलिए आईसीसी को बनाया भी गया है। आप इस मामले में कितने ही टोंट दे लीजिए, कुछ भी बात आप कह लीजिए, चाहे बाइसनेस की बात कह लीजिए, फिलहाल तो ये साफ साफ है कि सर सब तरह से ही, चाहे प्लेयर्स के मामले में आप देख लीजिए, रेवेन्यू के मामले में देख लीजिए, व्यूअरशिप के मामले में देख लीजिए, इंडिया का दबदबा है क्रिकेट के ऊपर।
बिल्कुल इंडिया का दबदबा है। और आईसीसी का रोल जो है ना दीपेश, जैसे वो क्रिकेट में कहावत है ना कि a captain is as good as his team members, तो आईसीसी की अपनी कोई ताकत नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आईसीसी की ताकत उसके सदस्य सदस्य देश ही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
भारत है, इंग्लैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, पाकिस्तान है, श्रीलंका है, वेस्टइंडीज है, ये सारे आईसीसी के जो मेंबर्स हैं, इनकी जो ताकत है वही आईसीसी की ताकत है। अब यहां पर सबसे ताकतवर चूंकि BCCI है, तो आपको यह मानना पड़ेगा कि हाँ आईसीसी में जो स्टेक है वो BCCI का सबसे ज्यादा है। ये हम आपको बता भी रहे हैं, लगातार बताते भी रहते हैं। अब इसमें और मजा तब आएगा जब एक दिसंबर से जय शाह आईसीसी के चेयरमैन का पद संभाल लेंगे। अब जय शाह ही एशियन क्रिकेट काउंसिल के मुखिया थे जब 2023 में एशिया कप की मेजबानी पाकिस्तान को मिली थी। उन्होंने ही Hybrid Model के लिए तैयार कराया था पाकिस्तान को कि भाई Hybrid Model पे कर लेते हैं, आप बाकी टीमों को अपने यहां खिला लीजिए, भारतीय टीम किसी तीसरे देश में खेल लेगी। श्रीलंका में भारतीय टीम खेली थी और फिर भारतीय टीम ने ही टूर्नामेंट भी जीता था। अब फिर से पिछले ही सवाल को थोड़ा सा और कंटिन्यूएशन में ले जाकर कोशिश करते हैं कि कम से कम आईसीसी को या BCCI को जो PCB घेरना चाहती है वो भी दिमाग से निकाल दे। यही बात अभी अभी भी यही भी है, वो अभी जो आप कह रहे थे भाई आप ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड तमाम बड़ी टीमें आ तो रही हैं, आप उनको अच्छे से होस्ट कीजिए, नंबर एक।
हम्म। हम्म। हम्म।
नंबर टू, आपके यहां जो ये बीच बीच में बयान वीर निकलते हैं ना, जो निकलते हैं कैमरे को देखते हैं और भारत के खिलाफ जहर उगलते हैं और चले जाते हैं, इनको समझाइए कि भारतीय टीम को अगर ऐसा नहीं कि भारतीय टीम कभी नहीं गई है या कभी भविष्य में जाएगी ही नहीं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
आप याद कीजिए जब 2004 में भारतीय टीम गई थी, उससे पहले चौदह साल पहले गई थी। चौदह साल के गैप के बाद 2004 में गई थी। क्यों? क्योंकि तब पाकिस्तान की तरफ से यह भरोसा दिलाया गया था एक कि ये जो आतंकवाद का मुद्दा है इस पे हम आपके साथ खड़े हुए हैं, हम आतंकवादियों के खिलाफ खड़े हुए हैं, हम अपने देश की जमीन से कोई भी ऐसा स्टेप नहीं लेने देंगे किसी को जो आपके देश में यानी भारत में आतंकवाद फैलाता हो। इस पर एक सहमति बनी। उसके बाद दूसरी सहमति बनी खिलाड़ियों की सुरक्षा को लेकर, जो बहुत अहम मुद्दा है, जो दीपेश बार बार बताते रहते हैं, हम लोग चर्चा करते रहते हैं। तीन लोग गए भारत से, जिसमें एक होम मिनिस्ट्री के अधिकारी भी थे, उन्होंने जाकर बाकायदा वहां इंस्पेक्शन किया, सब कुछ सारी चीजों पर सहमति बनी, भारतीय टीम गई, बहुत अच्छी सीरीज हुई। सीरीज का नाम ही था फ्रेंडशिप सीरीज। अटल बिहारी वाजपेयी तब देश के प्रधानमंत्री होते थे। तो ऐसा नहीं कि पाकिस्तान जाएंगे ही नहीं, जाएंगे तब जब पाकिस्तान को अकल आ जाए। अकल कैसे आएगी? पहले आप वो जरा जो बाकी की टीमें उनको अच्छे से होस्ट करें, एक बड़े टूर्नामेंट को एक अच्छे सेफ्टी एनवायरनमेंट में करा के दिखाएं। भारत का मैच बाहर हो रहा है, होने दें, जैसे एशिया कप में हुआ था। शायद ये एक ऐसा विकल्प होता जो जिसमें सबको फायदा था, क्रिकेट का फायदा था, पाकिस्तान को फायदा था, आईसीसी को फायदा था कि एक अच्छा टूर्नामेंट होगा। और 2023 का जो एशिया कप है वो एक तरीके से ब्लूप्रिंट है, अगर उसको ही आप फॉलो कर लें तो भी हो सकता है।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन अब ये पाकिस्तान की अकड़ है तो कोई कुछ कर नहीं सकता।
बिल्कुल सर, लेकिन एक और बड़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे चीज़ है, या इस मुद्दे पे आएंगे बाद में, Sports9 की जो पहुंच है वो पाकिस्तान तक जा पहुंची है। कुछ यूजर्स यहाँ कमेंट सेक्शन में आ गए हैं, वो भी एक बात कह रहे हैं कि सबसे पहले तो गेम को गेम की तरह समझा जाए, मतलब पहले क्रिकेट को क्रिकेट समझा जाए, सब चीज़ें बाद में जो पॉलिटिक्स की होंगी या जो भी कुछ है।
हाँ बिल्कुल।
और एक और भाई साहब का कमेंट आया, फॉर्चुनेटली हम पहुंच गए हैं वहां तक, तो इन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के बगैर भी वर्ल्ड क्रिकेट की कोई औकात नहीं है अगर आप इंडिया की बात करते हैं तो। क्या ये
नहीं, मैं इससे सहमत हूं। पाकिस्तान क्रिकेट के लिहाज से एक बहुत इंपॉर्टेंट नेशन है और और हमने इसी चैनल अपने स्टूडियो में बैठ के पचासों बार कहा है कि पाकिस्तान का क्रिकेट जब खराब होता है तो तकलीफ होती है। पाकिस्तान में क्रिकेटर्स के साथ कुछ बुरा होता है, चाहे उनकी नौकरी जाती है, जो नया सिस्टम दो तीन साल पहले वहां लागू किया था डोमेस्टिक क्रिकेट को लेकर, तो पाकिस्तान का क्रिकेट मजबूत हो, ये क्रिकेट के लिए बहुत अच्छा है, इसमें तो किसी को कोई दो राय ही नहीं है, तो हम बहुत हमेशा कहते हैं। लेकिन problem Pakistan cricket board, Pakistan cricket board से जुड़े लोगों की राजनीति, उनकी अवसरवादिता और पाकिस्तान में बैठे कुछ पुराने प्लेयर्स, जैसा मैंने पहले भी कहा कि जो जहर उगलते रहते हैं, जो खुद अपने समय में आकर खेल के गए, अपना नाम बना लिया, अब चैनल्स में जाके पैसे कमाने के लिए जो मन में आए बोल दो वाले अप्रोच से जाते हैं और आग लगाने का काम करते हैं। और ये भी देखते हैं कि उनके बयानों से सरकार, पाकिस्तान की सरकार क्या खुश हो रही है, क्या उनको कुछ और रिटायरमेंट के बाद भी मिल सकता है, कोई कहीं का चेयरमैन बन सकता है, कोई सिलेक्शन कमेटी में आ सकता है, कोई कुछ कर सकता है। इन सब से बाहर जाना होगा, तब शायद जो बात पहले वाले सज्जन जो थे जिन्होंने कही कि गेम को गेम की तरह लेना चाहिए, तब गेम को गेम की तरह से लिया जाएगा। चलिए खैर अब आगे बढ़ते हैं और एक और बयान दिखाते हैं आपको जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कल की लाहौर में mohsin नकवी ने कहा। उसमें उन्होंने कहा है कि हमने आईसीसी से कुछ सवाल पूछे हैं, जरा वो प्लेट भी दिखाइए। वो कह रहे हैं हम उनके जवाब का अभी इंतजार कर रहे हैं। मैं मानता हूं कि खेल को राजनीति से अलग रखना चाहिए, किसी भी देश को इन्हें आपस में मिलाना नहीं चाहिए। अब भी मुझे Champions Trophy को लेकर सकारात्मक उम्मीद है। तो सकारात्मक उम्मीद की बात तो है और भाषण भी अच्छा दिया उन्होंने <laughs> कि खेल को राजनीति से नहीं मिलाना चाहिए। अब यहाँ दिक्कत क्या है, आप तो खैर जानते ही हैं, जो सब्सक्राइबर्स हैं उनको बता देते हैं। मोहसिन नकवी दरअसल डबल रोल में है। जैसे कई हिंदी फिल्मों में आपने देखा होगा कि राम ही जो है वो श्याम ही होता है, गीता ही जो है वो सीता भी होती है, तो वैसे ही मामला है। अब मोहसिन नकवी साहब PCB के चेयरमैन भी हैं और पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर भी हैं, तो अब उनको अपना वो जो वोट बैंक है जहां जिसके लिए थोड़ा सा भारत के खिलाफ जहर उगलना पड़ता है वो भी उगलना है, और पाकिस्तान के बोर्ड की कुर्सी, अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठे बैठे वो ये भी जानते हैं कि बॉस अगर टूर्नामेंट नहीं हुआ तो नुकसान क्या हो जाएगा। इसलिए ये जो नसीहत दे रहे हैं, मतलब कम से कम नसीहत के के हिसाब से ही मान लीजिए कि बात तो ठीक ही है कि भाई खेल को राजनीति से अलग रखिए, लेकिन पहले आप अलग रख लीजिए, हम तो अलग रख ही लेंगे।
मतलब वही मैं एक चीज़ देख रहा हूँ सर, अभी इनकी टीम का क्लीन स्वीप हुआ है ऑस्ट्रेलिया में, उस पर कोई बात नहीं है किसी तरह की कोई आ, अब जब खिलाड़ियों को लेके बात करते हैं तो ऑपरेशन करने तक की बात कर देते हैं।
हम्म हम्म हम्म
ज़्यादातर जो पूरा ध्यान है, जो आपने अभी एक बड़ा मतलब पॉइंट बताया ना कि मिनिस्टर भी हैं, उसमें तो सब चीज़ों का ध्यान रखना होता है कि भाई इंडिया को भी थोड़ा बहुत गलत फलत बोलना पड़ेगा तभी तो पब्लिक के वोट आएंगे।
हाँ।
और यहाँ सारा मसला सर क्रिकेट को क्रिकेट के बढ़ावे का तो है ही नहीं। अब एक चीज़ मेरे को बड़े क्लियरली समझ आ रही है इनकी बातचीत से और जितना भी हमने अभी डिस्कस किया है, यहाँ तो सारा सारा मसला जो है वो तो पावर का है। मेनली जितने भी दिग्गजों का भी आपने बताया कि उल्टे सीधे बयानात देते हैं। अब मैं तो हैरान उस दिन हो गया कि इंजमाम उल हक को हम इतना बड़ा प्लेयर, मतलब क्रिकेटिंग सेंस में अगर हम उनको मानते हैं तो बहुत ज़्यादा, मतलब एक ऐसा खिलाड़ी जिसने सचिन के एरा में अपना बल्लेबाजी में नाम बना लिया, ये बहुत बड़ी बात होती है अपने आप में।
बहुत बड़ी सही बात।
और इसमें अगर वो आके कहें कि वर्ल्ड कप में भारत के जो गेंदबाज हैं वो अच्छा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने गेंद में कुछ लगा रखा है, गेंद रिवर्स स्विंग इसलिए हो रहा है क्योंकि गेंद में कोई मीटर लगा रखा है, कोई ना कोई डिवाइस उन्होंने लगा रखा है। ये बातें आप इंजमाम उल हक के मुंह से, मतलब अगर अंधेरे में भी आप <laughs> ये बात जाके आप करेंगे तब भी ये आप बिल्कुल आपको इस बात से सहमति नहीं होगी कि इंजमाम जैसा इंसान ये बात कह सकता है। मतलब जब तक आप इस बयान को खुद नहीं सुन लेंगे कम से कम आपको भरोसा नहीं होगा। वो तो इतने अच्छे क्रिकेटर हैं भाई, उनके मुंह से ये बात कहाँ से आ, अच्छी होगी कि रिवर्स स्विंग के लिए इंडिया बॉल में कुछ ना कुछ लगा रहा है। वैसे ही बयान आप किसी से भी सुन लीजिए, रमीज राजा जब चेयरमैन थे तो भाई खुद ही कहते थे कि अगर BCCI चाहे तो पाकिस्तान के क्रिकेट को बर्बाद कर सकता है। यहाँ तक तो आपको गिरना पड़ता है इंडिया को अपनी कन्वर्सेशन में लाने के लिए। और ये बात आप किसी की भी सुन लीजिए, बाबर आजम की तारीफ बाद में करेंगे, पहले विराट कोहली से तुलना करेंगे कि भाई फलाना शॉट तो विराट कोहली का अच्छा है, पहले बाबर आजम का अच्छा है। तो सारी टीआरपी जब इंडिया से है, सारा कुछ इंडिया से ही है। और ये इतना बड़ा सर ने अभी बताया कि कनेक्शन तो सीधे सीधे पावर से जुड़े होते हैं। आपको करना क्या है, इंडिया को लेकर दो चार उल्टी सीधी बातें करनी है। अगर फॉर्चुनेटली आपके आ, आप अगर बोर्ड में हैं या किसी पावर में हैं या सिलेक्शन कमेटी में और टीम अच्छा भी कर रही है और इंडिया के अगेंस्ट भी आप अच्छा अच्छा बोल रहे हैं तो तो फिर भाई आपका सोने पे सुहागा वाला काम हो जाता है। तो यहाँ क्रिकेट को बढ़ावा देने वाली तो बात ही नहीं है। और ये तो मैं सर एक चीज़ मानता हूँ, अब चाहे इनको मेजबानी पूरी तरीके से मिले या ना मिले, इंडिया जाए या ना जाए, उनकी राजनीति इस वक्त फुल चमक रही है। आप चाहे कुछ किसी भी तरीके से देख लीजिए, उनको पूरा मौका मिला हुआ है इंडिया को लेकर उल्टा। और हाँ बिल्कुल सही बात है, वही मैं कहना चाह रहा हूँ, चाहे इंडिया जाए वहाँ या ना जाए, लेकिन इस वक्त तो आपको बोलने से कोई रोक ही नहीं सकता।
पूरी फुटेज खा रहे हैं मतलब।
मतलब आप जितना नीचा इंडियन टीम को या इंडिया को दिखाना चाहें, आपके पास फिलहाल पूरा वो है। और लोग भी कहीं ना कहीं चूंकि आपकी कंट्री के लोग हैं तो आपसे सहमत भी बहुत आसानी से हो जाएंगे कि भाई हाँ भले इंडिया आ नहीं रहा था, लेकिन नकवी साहब ने इतनी इतनी बड़ी बड़ी बातें कही थी ओपनली जाके, किसी चेयरमैन में इतना दम नहीं था कि ऐसे ऐसे आगे बोल दे। तो ये तो सीधी सीधी बात, वो अपनी मिनिस्ट्री बचाने के साथ साथ, क्योंकि एक तो इतना अनप्रिडिक्टेबल देश है ना कि अभी कल कुछ और हो जाए, सेना का रूल आ जाए या कल को कोई और प्रधानमंत्री बन जाए, जो ये अभी हैं उनको जेल में डाल दिया जाए, आपको कुछ नहीं मालूम। और जैसे ये बदलाव आएगा, तीन दिन के अंदर अंदर चेयरमैन बदल जाएगा, सिलेक्शन कमेटी बदल जाएगी, खिलाड़ी बदल जाएंगे, कप्तान बदल जाएंगे।
बिल्कुल
अब ऐसे देश में मतलब क्रिकेट की ओर तो किसी की नज़र ही नहीं है। अब चाहे यूज़र यहाँ और बढ़ रहे हैं, मतलब मैं तो सर यहाँ लगातार देख रहा हूँ कि <laughs> इतने सारे पाकिस्तान के यूज़र्स कमेंट सेक्शन में आ चुके हैं। बड़ी अच्छी बात है कि हम पाकिस्तान के ऊपर शो आज कर रहे हैं तो उसमें यूज़र्स भी लगातार पाकिस्तान के हैं, वो अपनी राय भी रख रहे हैं, हमें गलत भी साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अगर आप पूरा सिनेरियो देखेंगे ना तो जहां आतंकवाद है वहां खेल हो पाना बड़ा मुश्किल है। आप चाहे कितना भी कमेंट सेक्शन में कह लीजिए कि खेल को खेल की तरह देखा जाए, लेकिन भाई खिलाड़ियों की सुरक्षा और हमारा देश भी तो सबसे पहले, किसी भी खेल से पहले, किसी भी क्रिकेट के खेल से पहले या फिर किसी भी दूसरे खेल से पहले सुरक्षा और मुल्क, जिसकी बात लगातार नकवी साहब कह रहे हैं, तो वो हमारे केस में भी बड़ा स्ट्रांग है जी, मुल्क से ऊपर कुछ नहीं है।
बिल्कुल। और कमेंट सेक्शन सेक्शन में जो अपने आ, पाकिस्तान के साथी देख रहे हैं शो को और अपने अपनी राय रख रहे हैं, उनकी सारी राय को हम खारिज भी नहीं कर रहे हैं, लेकिन एक चीज़ बता देते हैं बस, सबसे ज़्यादा बयान कौन देता है?
हम्म हम्म
जावेद मियांदाद मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा जहर उगलने में सबसे आगे रहते हैं।
हाँ।
एक बार एक शो में हमसे मुझसे भिड़ भी गए थे वो।
हम्म हाँ।
और आ, कहानी क्या है, जब खुद 2004-5 में वो आए थे हिंदुस्तान, बाल ठाकरे से मिलने गए थे, मुलायम सिंह यादव से मिलने गए थे, तब क्यों गए थे भाई?
हम्म
अगर इतनी दिक्कत है हिंदुस्तान में आने से, तब चूंकि हिंदुस्तान में आकर और चैनल में बैठकर पैसा मिल रहा था, तब हिंदुस्तान से कोई दिक्कत नहीं थी। तो ये सारी चीजें जो आप अभी कह रहे थे या जो मैं कह रहा हूं ना, यहां कैमरे के सामने क्या बोल दें कि सरकार खुश हो जाए, सरकार से कुछ मलाई काटने का मौका मिल जाए और थोड़ी सी टीआरपी बढ़ जाए, थोड़ा सा पैसा मिल जाए। और चार दफे मैं गया हूं पाकिस्तान, आम लोगों के जो आम लोगों लोग हैं वहां के, उनसे तो मुझे कोई शिकायत ही नहीं, वो तो बहुत ही प्यारे लोग हैं जो आम अवाम है पाकिस्तान का। प्रॉब्लम जो है वो वहां के लोग भी जानते हैं, इसलिए उस पर हम डिस्कशन नहीं करेंगे।
हम्म
खेल को राजनीति से अलग रखना चाहिए, हम वो काम करेंगे, चाहे मोहसिन नकवी करें चाहे ना करें, हम खेल को खेल की तरह से ही रखेंगे। चलिए एक और बयान उनका दिखाते हैं मोहसिन नकवी का प्रेस कॉन्फ्रेंस से, जो तीसरा इंपॉर्टेंट बयान था उसमें उन्होंने कहा कि इस समय Champions Trophy के लिए क्वालिफाई करने वाली सभी टीमें पाकिस्तान आने को तैयार हैं, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। मैं आज भी कहूंगा कि अगर भारतीय टीम को कोई दिक्कत है तो वो हमसे बात करें, हम उन परेशानियों को दूर करेंगे। मुझे ऐसी कोई वजह नहीं दिखती कि वो पाकिस्तान ना आए। अब ये जो बात थोड़ी देर पहले मैंने कही थी ना कि जब अब साफ साफ दिख रहा है, ये ये जो स्टेटमेंट कल इन्होंने दी है, अगर आज से पंद्रह दिन पहले अपनी तरफ से एफर्ट करके BCCI से बात करके कोशिश की गई होती कि थोड़ा बातचीत तो करें, एक एक टेबल पर तो आए, तब तो साहब स्टेडियम बना रहे हैं और दुनिया भर के काम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब जब BCCI ने साफ साफ लिख दिया है आईसीसी को कि हम नहीं भेज रहे अपनी टीम, तब ये तो ये औपचारिकता है ना, तब तो आप मतलब अब चिड़िया चुग गई खेत, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत वाला मामला है।
हम्म।
अब जब BCCI ने कह दिया कि हम नहीं भेज रहे अपनी टीम, आईसीसी को बता दिया, आईसीसी ने PCB को बता दिया कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने हमको सूचित कर दिया है साहब कि भारत की टीम नहीं आ रही है, ये उनका ईमेल है, हम आपको फॉरवर्ड कर रहे हैं, देख लीजिए आप।
हम्म।
तब आप कह रहे हैं कि दिक्कत क्या है बताइए, हम ठीक कर देते।
हम्म।
अरे अगर यही अप्रोच था तो एक महीने पहले करते, तब शायद एक परसेंट, बिल्कुल एक परसेंट दो परसेंट कुछ तो साल भर पहले तो खुद ही नहीं थे वहां पे, खैर साल भर ए, एक साल में तो वहां चार पांच चेयरमैन बदल जाते हैं।
एक साल पहले कर सकते थे सर। हाँ। <laughs> ये मैंने एकदम अनप्रेडिक्टेबल। <laughs>
लेकिन अगर एक जब आपने कुर्सी संभाली थी तो जैसे होता है ना भाई, गौतम गंभीर ने जब कोच की जिम्मेदारी संभाली, हम सब लोगों ने कहा कि पहला बड़ा जो इनके सामने टास्क है वो है Champions Trophy, दूसरा बड़ा टास्क है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप।
हम्म। का फाइनल, हाँ।
जब भी आप कोई बड़ी जिम्मेदारी की वाली कुर्सी पर बैठते हैं, आपको सबसे पहले पता होता है कि ये मेरा पहला टास्क है। मोहसिन नकवी ने जिस दिन आईसीसी चेयरमैन की कुर्सी संभाली थी उस दिन उनको पता था कि PCB के पास यानी पाकिस्तान के पास मेजबानी है। उस दिन उनको पता था कि एशिया कप कैसे कराया गया था, उस दिन उनको पता था कि BCCI हो सकता है भारत को ना भेजे, उस दिन उनको पता था कि क्यों नहीं भेजेगा, उसी वक्त प्रयास कर लेते तो शायद अब तक कुछ तो रास्ता निकलता, कुछ तो अभी जो पूरा का पूरा आईसीसी Champions Trophy ही पाकिस्तान से जाती हुई दिखाई दे रही है, स्थिति इससे बेहतर होती या नहीं होती?
सर आपने कहा टास्क मतलब तय होते हैं और उस पर काम किया किया है उन्होंने, ऐसी नहीं है उनका किस के, किसी किसी मामले में उनकी तारीफ भी होनी चाहिए।
हम्म।
टास्क था कुर्सी बचाने का इतनी पॉलिटिक्स के बीच में, वो उन्होंने बराबर बचाई है।
<laughs> बचा के हम्म।
और क्रिकेट तो बहुत बाद की बात है, और अभी आपने कहा कि महीने भर पहले बताते, छः सात छः महीने पुरानी बात होगी, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जब जीते थे उस वक्त खिलाड़ियों की सर्जरी कर रहे थे, तब ये ख्याल नहीं आया था क्या एक बार भी?
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
आ, मतलब पूरी दुनिया ये बात जानती है, जब भी Champions Trophy जैसा शब्द उठता था कहीं सोशल मीडिया पे तो सबसे पहले लगातार यही बात होती थी कि इंडिया नहीं जाएगा, चाहे कुछ भी कर लीजिए। फैंस आपस में लड़ते रहते हैं, PCB के चेयरमैन को इस बात का ख्याल नहीं था। और अब जब ये कितना कितना ही समय रह गया, मतलब आपने कितनी भी बस, और उसमें भी दिसंबर की एक तरह मतलब अगले 10-12 दिन बाद तो आपको जय शाह उस कुर्सी पे बैठे नजर आएंगे।
दिसंबर जनवरी दो महीने,
तो जब मतलब बहुत सी ऐसी अपॉर्चुनिटी थी जब पुराने चेयरमैन थे आईसीसी में, आ, चलो हम मान लेते हैं एक बार को ये भी कि आपके उनसे अच्छे खासे रिश्ते रहे होंगे, कुछ कन्विंस करने की कोशिश करते, शायद यहाँ से भी गवर्नमेंट के कुछ लोग जाते, जैसा कि आपने बताया कि जब 2004 में जब हुआ था तो सब गए थे, उस वक्त देखा गया था, मिनिस्ट्री के लोग भी गए थे, तो पहले उन्होंने तहकीकात की पूरी अपनी तरफ से।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो अगर इस तरीके के स्टेप्स लिए जाते तो शायद ऐसा हो सकता था कि गवर्नमेंट के कुछ वहाँ लोग जाते, जो सुरक्षा को लेके वहाँ जिस तरीके का हिसाब किताब है उसने, अब समय कहाँ है सर? मतलब सबसे बड़ी बात तो यही है ना कि आप तो वही वाली बात होगी कि आप पछताए हो होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, तो यही एकदम फिट बैठता है मुहावरा फिलहाल जो सिचुएशन है।
बिल्कुल।
अब तो सीधी सी बात सर इतनी है कि जो वो सात कंट्रियां आ रही हैं और बड़ी बड़ी इंडिया के अलावा, उनकी मेज़बानी किसी तरीके से बचा ले पाकिस्तान। अगर वो भी छिन गए और ये जो लगातार दूसरी साइड से बातें आ रही हैं कि साउथ अफ्रीका जा सकती है, आईसीसी को क्या लगेगा सर? मैं एक बात जानता हूं, साउथ अफ्रीका तो फिर भी बहुत बड़ी क्रिकेटिंग कंट्री है, वो तो वर्ल्ड कप होस्ट करने जा रहे हैं अगली बार 2027 में।
कुछ नहीं।
कितनी छोटी छोटी कंट्रियां हैं जो एसोसिएट नेशन है, वो चाह रहे हैं कि एक बार आईसीसी कह दे कि लीजिए भाई जाइए आप आईसीसी टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज कर लीजिए। सर वो अपने देश का पूरा रेवेन्यू लगा देंगे उस टूर्नामेंट को ऑर्गेनाइज करने के लिए, क्योंकि क्रिकेट को बढ़ावा देने के लिए तो यूएस जैसी कंट्री, जहां पे हम लगातार बात कर रहे थे कि भाई वर्ल्ड कप ऐसी जगह पे हो रहा है जहां की आधी रात में आप लोगों को उठा के पूछेंगे तो उन्हें पता ही नहीं क्रिकेट खेल क्या है। तो जब ऐसी कंट्रियां मेजबानी लेने के लिए तैयार हैं आईसीसी टूर्नामेंट्स की, जहां विराट कोहली जैसा दिग्गज खेलेगा, जहां रोहित शर्मा जैसा खिलाड़ी अपने करियर के एंड में जाके खेलेगा, तो बहुत से देश तैयार बैठे हैं।
हम्म हम्म।
भाई अगर हमारी राय थोड़ी भी आपके लोगों तक या आप तक पहुंचे तो हमारी तो यही है कि जो कुछ है फिलहाल थाली में आ, उसे बचा लीजिए। अगर बाई चांस आईसीसी का मूड पलटा, क्योंकि दस दिन बाद पलट सकता है, <laughs> कुछ भी हो सकता है, तो एक चीज ध्यान रखिएगा कि जो मेजबानी है थोड़ी बहुत मिल रही है ये भी आपसे छीन सकती है।
हम्म हम्म हम्म।
फिलहाल समझदारी इसी बात में है कि इंडिया से अपना जो फोकस है उसे हटा के इंग्लैंड पे लगाएं, ऑस्ट्रेलिया पे लगाएं, न्यूजीलैंड पे लगाएं, या फिर और भी जो कंट्रियां वहां आएंगी, साउथ अफ्रीका की टीम आएगी उस पर लगाइए, बड़ी बड़ी टीमें। और उन सबसे भी हटके जो सबसे पहला मेन फोकस होना चाहिए वो होना चाहिए कि अपने क्रिकेट को किसी तरीके से बढ़ावा देने की कोशिश करिए। तीन जीरो से आपका देश हारा है ऑस्ट्रेलिया में जाके, बड़ी गंदी क्रिकेट आपके क्रिकेटर अभी भी खेल रहे हैं, चाहे कप्तान बदल लिया चाहे कुछ भी कर लिया। अपने ही देश में अगर Champions Trophy होगी और फिर भी आठवें नंबर पर आप बैठे होगे, जो कि क्वाइट पॉसिबल, क्योंकि दुनिया की सबसे बेस्ट टीमें खेल रहे हैं वहां आपको।
बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा एक और मार्जिन सर, अब ये हंसी की बात तो यहाँ होती है, पहले होता था कि आप नेपाल वेपाल को हरा के थोड़ा बहुत ऊपर एक आध पॉइंट्स टेबल में चले जाएं, अब तो वो टीमें है नहीं पहली बात, और अगर होती भी तो आपकी टीमें तो उनसे भी हार रही हैं। तो मैं सब मानता हूं कि पहले ये राजनीति, ये होस्टिंग, ये मैनेजमेंट, इन सबसे इंडिया, इन सबसे दूर हटके पहले क्रिकेट पे फोकस किया जाए, अपने आप को बढ़ावा देने की कोशिश करिए।
बिल्कुल।
वो जो पेंडिंग स्टेडियम्स पड़े हुए हैं, किसी की लाइट खराब है, किसी में बिजली नहीं आती, ये चीज़ें अगर Champions Trophy के समय पे होगी तो आपको और ज़्यादा बेइज्जती झेलनी पड़ सकती है। फिर तो भाई दूसरे देश जो आ भी रहे हैं ना, वो भी कहेंगे कि ये देखिए होटल की जो रोटियां हैं वो ऐसे ऐसे ठंडी मिल रही हैं, ये चीज़ें ऐसे खराब है, तो बाकी सब चीज़ें भी हैं सर। पूरा फोकस अगर Champions Trophy से पहले इंडिया पे ही लगा दो कि भाई नहीं अब तो कुछ नहीं करना, पहले इंडिया को बुलाना है, बाद में कुछ काम करेंगे, तो जो बाद में होने वाले काम है ना वो भी नहीं हो पाएंगे टाइम से।
बिल्कुल सही बात है। और वैसे भी आ, तीन शहरों में हो रहे हैं मैचेस, लाहौर में, कराची में और रावलपिंडी में।
हम्म हम्म रावलपिंडी में।
अब एक घंटे में ना साउथ अफ्रीका में जोहान्सबर्ग में स्टेडियम है, उससे एक घंटे की दूरी पे सेंचुरियन में स्टेडियम है, <laughs> बगल में डर्बन लगा हुआ है, डर्बन में स्टेडियम है, केप टाउन, मतलब आपको तीन स्टेडियम ही तो चाहिए मोटा मोटा अगर आप समझिए।
हम्म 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 हाँ।
और 2009 में एक शाम को खबर आती है कि भारत सरकार ने कहा है कि चूंकि आम चुनाव है इसलिए आईपीएल के मैचेस को हम सुरक्षा नहीं दे पाएंगे।
हम्म। साउथ अफ्रीका में। हम्म।
अगले दिन सुबह रात रात भर में टूर्नामेंट पूरा शिफ्ट हो जाता है साउथ अफ्रीका।
साउथ अफ्रीका, और वो तो कितना बड़ा टूर्नामेंट है।
तो और उसमें कितने नंबर ऑफ मैचेस अगर आप जोड़ लीजिए तो कितने ज्यादा होते हैं, तो ये आधे से भी कम है।
हम्म। यहाँ तो आधे से भी कम है सर उसके।
तो इसलिए pakistan cricket board को इस बात को बहुत ही आ, बहुत प्रैक्टिकल एडवाइस दे रहे हैं हम लोग, ये बिल्कुल इस मतलब हालांकि यहां बैठे हुए दे रहे हैं, इसको अगर पहुंचा सकें जो लोग देख रहे हैं तो अपने यहाँ इस पर राय शुमारी करा लें कि आप जितनी टीमें आ रही हैं उनकी अच्छी मेजबानी करने का प्रयास करें, अच्छा सक्सेसफुल टूर्नामेंट कराने का प्रयास करें।
हम्म।
भारत को खेलने दे तीसरे देश में न्यूट्रल वेन्यू पे, जहां पर आपको अगर वो फाइनल्स में पहुंचते हैं बड़ी अच्छी बात है। भारत पाकिस्तान का फाइनल Champions Trophy में इससे अच्छा और क्या हो सकता है। लेकिन पहले फोकस अपना इस टूर्नामेंट के अच्छे आयोजन पर करें।
हम्म। बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि जरा हम आपको अब जो दिखाने जा रहे हैं, जितने लोग देख रहे हैं पाकिस्तान के, इस खबर को जरूर देख लें कि अगर ये मेजबानी गई तो नुकसान कितने का होना है। मतलब ये जो नोट होती है ना, बाप बड़ा ना भैया सबसे बड़ा रुपया, 1800 करोड़ रुपए। हम लोग जिस दिन ये लिख रहे थे ना दीपेश, तीन चार बार लोगों से मैंने जाके पूछा भैया जीरो चेक कर लो, सही लगाया या नहीं लगाया, क्योंकि अभी भी हम लोग जब जोड़ना शुरू करते हैं इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, तो पांच बार तो लगता है अट्ठारह सौ करोड़ तक पहुंच, अट्ठारह सौ।
हम्म।
और ये जो मजे की बात और भी है, एक तो अगर मेजबानी गई तो ये 1800 करोड़ नहीं मिलेंगे, और दूसरा पाकिस्तान ने अपने स्टेडियम्स को बनवाने में अभी जिसका हम लोग जिक्र कर रहे थे 1300 करोड़ रुपए वहां खर्च कर दिए।
हम्म। हम्म।
तो एक कैलकुलेशन बहुत सिंपल है कि 1800 करोड़ मिलते हैं आईसीसी से, 1300 करोड़ आपने खर्च किए वो आपके हो गए, 500 करोड़ जो बचे उससे आप इस टूर्नामेंट में जो बाकी सारे खर्चे हैं वो अच्छे से करते हैं और वर्ल्ड क्रिकेट को ये मैसेज देते हैं कि हाँ अगर हमको एक बड़ा टूर्नामेंट मिला तो हमने उसको अच्छे से कराया। लेकिन इसका आप दूसरा पहलू है, अगर आप नहीं कराते वो 1800 करोड़ गए, प्लस वो जो आपने स्टेडियम बनवाने में 1300 करोड़ लगाए वो कहां से आएंगे, वो 1300 करोड़ गए। और ताज्जुब की बात क्या है, पाकिस्तान का कुल जो Sports बजट है पूरे मुल्क का वो 1900 करोड़ रुपए का है। इसके बाद भी ये अकड़, इसके बाद भी ये हेकड़ी, तो फिर बात समझ लीजिए। और जो लोग देख रहे हैं, जो आज बहुत अच्छी बात है, आप सब लोग का हम स्वागत भी करते हैं, देखा करिए अक्सर हमारा शो, हम लोग अक्सर पाकिस्तान पर बातचीत करते हैं और बहुत ही व्यवहारिक तरीके से, प्रैक्टिकल तरीके से बात करते हैं, अननेसेसरली बातों की खिंचाई नहीं करते। तो ये जो अट्ठारह करोड़ मिलने हैं वो जाएंगे, 1300 करोड़ लगाकर जो बनाया है वहां जब मतलब Champions Trophy ही नहीं होगी तो स्टेडियम आपने सजाया किस लिए था, वो पैसे आपने लगाए किस लिए, और फिर देश के कुल Sports बजट का अंदाजा लगा लीजिए, तब जाकर इस पूरे पचड़े में पड़िए। वरना एक बार फिर दोस्ताना सलाह, बड़े भाई की तरह से सलाह यही है कि अपने मुल्क में Champions Trophy की मेजबानी कीजिए, Hybrid Model पर कीजिए, बाकी सारी टीमों को, बड़ी बड़ी टीमों को अच्छे से एंटरटेन कीजिए, अच्छे मैचेस कराइए, अच्छी पिचेस बनाइए, और कुल मिला जुलाकर विश्व क्रिकेट को एक भरोसा दिलाइए, जो भरोसा श्रीलंका की टीम पर अटैक के बाद से बहुत बुरी तरीके से हिला हुआ था, कई साल तक तो कोई टीम जाती ही नहीं थी।
हम्म।
वर्ल्ड क्रिकेट को यह मैसेज दीजिए कि हाँ, पाकिस्तान भी बड़े स्पोर्टिंग इवेंट को होस्ट करने की स्थिति में है। उसके बाद फिर इस पे आइए कि हाँ, अब BCCI के साथ बातचीत करके वो भारत को मनाना चाहिए कि अगर भारत भी आ जाए तो वो आपके लिए एक तरीके से सोने पर सुहागा होगा। भारत अभी जो स्थिति है कि आप भारत को पहले अगर डिस्कस करना चाहेंगे और अगर टूर्नामेंट चला गया तो फिर नुकसान हमने आपको बता ही दिया है। चलिए खैर, अब आपसे विदा लेने का वक्त है। हम अभी तक तो कहते थे कि अपने हिंदुस्तान के लोगों से गुजारिश करते थे कि Sports9 को सब्सक्राइब कर लीजिए, आज पाकिस्तान वालों से भी करते हैं, आप लोग भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि क्रिकेट की ही बात करते हैं और मोहसिन नकवी ने कहा ही है कि क्रिकेट को राजनीति से अलग रखना चाहिए, तो इसमें हम हम रखते भी हैं, तो इसलिए आप, <laughs> आप, आप भी सब्सक्राइब कर लीजिए, आप भी सलाह दीजिए, अगर आपकी कोई सलाह है उसको भी हम लोग ज़रूर मानेंगे।
हम रखते हैं, हम रखते हैं।
अगर हमारे आ, हमारे मतलब दोस्ताना सलाह की बात हो रही है, अगर ऐसी सलाह रही कि आप कुछ ऐसा ना बता दें हमें जो हम ना कर पाए तो <laughs> वो एक अलग जोक सपाट। खैर, आप सब हमसे जुड़े, इसके लिए मेरी और दीपेश की तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया और आभार।